नमस्कारम दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे संतरे का जूस पीने के फ़ायदे। क्या आपको पता है अगर आप लगातार संतरे का जूस पीते हैं तो आपको क्या-क्या फ़ायदे देखने को मिलेंगे? आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, गर्मियों का सीजन चल रहा है और इस समय संतरे का जूस आपको कमाल के फ़ायदे देखने को मिलेंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो हम करते हैं स्टार्ट। आज हम आपको बोर्ड में स्टेप बाय स्टेप समझाएंगे संतरे में कौन कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं, इसके बारे में आपको जानकारी बताएंगे। वीडियो के अंत में आपको संतरे का जूस पीने का सही समय बताएंगे। मित्रों, आज का टॉपिक है संतरे के जूस के फायदे। सबसे पहले हम आपको इसके पोषक तत्व बताएंगे जो संतरे के जूस में पाए जाते हैं। इसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, आयरन होता है, प्रोटीन होता है, कैल्शियम होता है, जिंक होता है, फाइबर जैसे खनिज से भरपूर होते हैं। वहीं इसमें vitamin A, vitamin C, vitamin B जैसे विटामिन मौजूद होते हैं। दोस्तों, आपने देख लिया कि इसमें कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं, जिससे आपको जानकारी मिलेगी कि संतरे के जूस के कमाल के फायदे होते हैं। अब हम आपको उसके एक एक करके फायदे बता रहे हैं। दोस्तों, इत्मीनान से वीडियो देखिएगा, बहुत अच्छी होने वाली है और आपको जानकारी मिलेगी और आप अच्छे से इस्तेमाल कर पाएंगे। इसका पहला फायदा, आंखों के लिए लाभकारी। संतरे में कैरोटीन और विटामिन दोनों होते हैं जो आंखों की रोशनी के लिए अच्छे माने जाते हैं। विटामिन कॉर्निया को प्रोटेक्ट करता है। वहीं यह जूस आंखों को बैक्टीरिया या इन्फेक्शन से भी बचाने में मदद करता है। तो जिन भी भाई बंधु को आंखों की रोशनी कमज़ोर है, अब तो छोटे-छोटे बच्चे जो होते हैं उनकी भी आंखें की रोशनी कमज़ोर होती जा रही है, तो उनको आप संतरे का जूस पिलाइए डेली और फ़ायदा देखने को मिलेगा। आंखों की रोशनी बढ़ती हुई दिखाई देगी। बहुत से लोगों को आपने देखा होगा कि उनकी आंखें थकी थकी से रहती हैं, आंखों में थकावट सी रहती है, तो आप संतरे का जूस का सेवन करें, आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। इसका दूसरा फ़ायदा जानते हैं, स्किन को बेदाग और सुंदर बनाए। विटामिन सी से भरपूर संतरे जूस का निरंतर सेवन से स्किन की प्रॉब्लम दूर होकर त्वचा सुंदर और बेदाग बनती है। मित्रों, आपने देखा होगा बहुत सी ऐसी माताएं बहनें होती, भाई बंधु होते हैं जिनको स्किन की बहुत परेशानी होती है, उनके दाग होते हैं, धब्बे होते हैं, स्किन सुंदर दिखाई नहीं पड़ती है, रोम छिद्र भी खुले होते हैं और ज़्यादा उनके चेहरों पे प्रॉब्लम होती है। संतरे का जूस का डेली सेवन करिए, आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। स्किन की जितनी भी प्रॉब्लम है, अधिकतर प्रॉब्लम में संतरे का जूस फ़ायदा करता है और स्किन बेदाग और सुंदर बनती है। वीडियो के अंत में बताएंगे आपको संतरे का जूस कैसे इस्तेमाल करना है और कौन से समय आपका सही रहेगा पीने का। इसका तीसरा फ़ायदा जानते हैं, दिल को स्वस्थ रखता है। विटामिन बी नाइन और फोलेट के गुण बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन को ठीक रखने में मदद करता है। संतरे जूस के सेवन से ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो शरीर में बना रहता है, जिसकी वजह से दिल की बीमारियां दूर रहती हैं। दोस्तों, अगर आप अपने दिल को स्वस्थ रखना चाहते हैं और चाहते हैं कि दिल आपका लंबे समय तक स्वस्थ बना रहे, तो आप संतरे जूस का सेवन कर सकते हैं, आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा और दिल आपका स्वस्थ रहेगा। इसका चौथा फ़ायदा जानते हैं क्या है, इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत करे। संतरे जूस में विटामिन सी पाया जाता है जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है। दोस्तों, अगर आप अपने इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करना चाहते हैं तो आप संतरे का जूस का सेवन करें, आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। दोस्तों, आज हमने आपको संतरे जूस के चार फ़ायदे बताए हैं। अब हम आपको बताएंगे संतरे का जूस कौन से समय इस्तेमाल करना है, कौन से समय पीना है तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। मित्रों, हम आपको बता रहे हैं, अगर आप संतरे का जूस का सेवन करते हैं तो मॉर्निंग पे सुबह खाली पेट पीजिए, क्योंकि फल का जूस जो होता है खाली पेट पिया जाता है, फ़ायदा ज़्यादा करता है। आप नाश्ते में ले सकते हैं, खाली पेट पी सकते हैं। दोस्तों, जो हमने आपको चार फ़ायदे बताए हैं वो आपको मिलेंगे मिलेंगे और भी संतरे के स्वास्थ्य लाभ मिलेंगे, जो आप स्वस्थ रहेंगे। दोस्तों, अधिक जानकारी के लिए आप अपने डॉक्टर से सलाह भी ले सकते हैं। मेरी जानकारी आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कारम।